Welcome to study 24 Udaipur. आज के इस वीडियो में हम व्यष्टि अर्थशास्त्र के कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सोल्व करने वाले हैं। या आपके अलग अलग जो कंपटीशन एग्जाम होते हैं, जैसे कि School Lecturer हो गया, Assistant Professor का हो गया, UGC NET का हो गया, उन एग्जाम के लिए आज का हमारा जो वीडियो है आपके लिए उपयोगी रहेगा। तो चलिए, सबसे पहला जो आज का हमारा प्रश्न है, जब कुल स्पष्ट लागत के साथ कुल अस्पष्ट लागत और सामान्य लाभ जोड़ दिया जाए तब प्राप्त होगी। ठीक है, स्पष्ट लागतें कौन सी होती हैं? ऐसी लागतें जो उत्पादन के दूसरे साधनों को जो बाजार से क्रय किए जाते हैं उनको चुकानी पड़ती है, वो कौन सी होती है? स्पष्ट लागत। और अस्पष्ट कौन सी होती हैं? जो उत्पादक के स्वयं के साधन होते हैं, जैसे कि खुद की भूमि हो गई, खुद की पूंजी हो गई, उसका ब्याज नहीं चुकाना पड़ता है, ये अस्पष्ट लागत होती है। और किसी उत्पादक को उत्पादन में बने रहने के लिए जो न्यूनतम लाभ मिलना चाहिए, जिसको हम क्या कहते हैं? सामान्य लाभ। तो ये तीनों जो होते हैं वो मौद्रिक लागत के भाग होते हैं, मॉनेटरी कॉस्ट के। ठीक है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, ऊपरी लागत किसे कहते हैं? ओवरहेड कॉस्ट जो है किसको कहा जाता है? जो फिक्स्ड कॉस्ट होती है, स्थिर लागत को हम क्या कहते हैं? ऊपरी लागत भी कह सकते हैं। तो करेक्ट आंसर इसमें आपका ऑप्शन सी। अगला है, सम लागत रेखा आइसोकोस्ट लाइन जो है किन दो तत्वों को प्रकट करती है? ठीक है, आइसोकोस्ट लाइन जो है उसको बनाने के लिए हमको एक तो उत्पादन के जो साधन हैं उनकी कीमत कितनी है, जैसे कि लेबर की प्राइस कितनी है और जो कैपिटल है उसकी प्राइस कितनी है, और उत्पादक के पास में कुल खर्च करने के लिए कितना पैसा है। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर होना चाहिए वो क्या होना चाहिए? ऑप्शन सी, कुल व्यय और उत्पादन साधनों की जो कीमत होती है उन दोनों को प्रयोग किया जाता है सम लागत रेखा बनाने के लिए। अगला है, सीमांत लागत मार्जिनल कॉस्ट से संबंधित है। ठीक है, मार्जिनल कॉस्ट से कौन सा संबंधित है सीमांत लागत से? तो सीमांत लागत जो है यू आकार का होता है, बिल्कुल सही है। ठीक है, सीमांत लागत वक्र जो है वो यू आकार का होता है, ये तो हमारा गलत लग रहा है फर्स्ट वाला। तो सीमांत लागत वक्र यू आकार का होता है, ये बिल्कुल सही लग रहा है। और सीमांत लागत जो है वो हम कैसे निकाल सकते हैं? D C upon D Q करके। ठीक है, हम अवकलन करते हैं लागत के संदर्भ में यहाँ पे, तो दोनों सही लग रहे हैं, बी और सी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी।
अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सीमांत लागत को T C N minus T C N minus one द्वारा व्यक्त किया जाता है, बिल्कुल सही है। कुल जो लागत से हम सीमांत लागत ज्ञात करते हैं तो हम इस फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं। या दूसरा हमारा जो फॉर्मूला होता है वो होता है delta T C upon delta Q या T C N minus T C N minus one, तो बिल्कुल सही है। दूसरा है, दीर्घकालीन लागत वक्रों की अपेक्षा अल्पकालीन लागत वक्रों यू आकृति कम स्पष्ट होती हैं। ये गलत लग रहा है, ठीक है। जो अल्पकालीन लागत वक्र होते हैं वो यू आकार के स्पष्ट होते हैं एक तरह से। तो यहाँ पे केवल पहला कथन सही है, ऑप्शन आपका ए। अगला है, सीमांत लागत का सूत्र निम्नलिखित में से किनके द्वारा व्यक्त नहीं किया जा सकता है? तो देखिए ये फॉर्मूला भी हमने पढ़ा था, इसके द्वारा तो हम व्यक्त कर सकते हैं, बाकी जो लिखे हुए हैं इनके द्वारा हम व्यक्त नहीं कर सकते हैं। ये ध्यान रखना यहाँ पे क्या पूछा हुआ है। तो आपका जो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा वो होगा ऑप्शन सी, ठीक है। पहला, तीसरा और चौथा जो फॉर्मूला लिखा है उसके द्वारा हम ज्ञात नहीं कर सकते हैं। अगला है, प्रारंभिक उत्पादन अवस्था में अविभाज्य साधनों के प्रयोग से, ठीक है। अविभाज्य साधन क्या होते हैं कि जैसे भूमि है तो भूमि को तो हम पूरी मात्रा में प्रयोग करेंगे, एक मशीन है जैसे तो मशीन को हम पूरा प्रयोग करना पड़ता है, ठीक है। तो अविभाज्य साधनों के प्रयोग से क्या होता है, प्रारंभ में हम कह सकते हैं कि जो औसत लागत वक्र है, अल्पकालीन औसत लागत वक्र, ये क्या होता है, घटता जाता है इस तरीके से, ठीक है। फिर अगला है, यदि सीमांत लागत बढ़ती है तो औसत लागत, तो यहाँ पे आपको औसत लागत और सीमांत लागत का जो संबंध है वो ध्यान रखना है। तो यहाँ पे देखिए जब सीमांत लागत बढ़ रही है तो औसत लागत भी क्या होती है, बढ़ती है। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला देखिए, सीमांत लागत, ठीक है, सीमांत लागत ज्ञात करने का जो सूत्र इनमें से है वो कौन सा है आपका option A, T C N. N इकाई कोई से भी हो सकती है। माना कि हमको उत्पादन की पांचवी इकाई पर अगर हम सीमांत लागत ज्ञात करनी है तो पांचवी इकाई पर कुल लागत कितनी है, ठीक है, उसमें से हम माइनस कर देंगे। T C N minus one का मतलब क्या हो गया, पांचवी से पहले वाली चौथी इकाई पर कुल लागत कितनी है, पांचवी इकाई की कुल लागत माइनस चौथी इकाई की कुल लागत का अंतर क्या होता है, सीमांत लागत होती है, मार्जिनल कॉस्ट होती है। अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
वास्तविक लागत की जो अवधारणा है वो मार्शल की देन है, बिल्कुल सही कथन है, ठीक है। वास्तविक लागत की जो अवधारणा है ये मार्शल के द्वारा दी गई है। L S C, L S C आपका होता है दीर्घकालीन औसत लागत वक्र को एनवलप वक्र, हिंदी में हम कह सकते हैं लिफाफा वक्र भी कहते हैं, बिल्कुल सही है। स्पष्ट एवं अस्पष्ट लागतें मौद्रिक लागत का अंग होती हैं, बिल्कुल सही है, अभी हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया था। और स्थिर लागत को ऊपरी लागत के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। जो फिक्स्ड कॉस्ट होती है उसको हम ओवरहेड कॉस्ट भी कहते हैं। तो यहाँ पे चारों कथन सही हैं, तो इनमें से आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दीर्घकालीन लागत वक्रों की यू आकृति अल्पकालीन लागत वक्रों की तुलना में कम तीव्र होती हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है। अल्पकालीन लागत वक्र यू आकार के होते हैं, लेकिन दीर्घकालीन थोड़ा से चपटे हम कह सकते हैं इस तरीके से। तो पहला कथन बिल्कुल सही है। दीर्घकालीन लागत वक्र कभी भी यू आकार के नहीं होते हैं, ये गलत होगा, ठीक है। यू आकार के हो सकते हैं, थोड़े चपटे होते हैं। फिर दीर्घकालीन लागत वक्रों की यू आकृति अल्पकालीन लागत वक्रों की तुलना में अधिक तीव्र होती नहीं, कम तीव्र होती हैं। तो यहाँ पे आपका केवल पहला कथन सही होना चाहिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला के समान होता है? ठीक है, किस वक्र को हम रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, आयताकार अधीन या हिंदी में हम कहते हैं आयताकार अतिपरवलय वक्र जो है वो कौन सा होता है? औसत स्थिर लागत वक्र। ठीक है, इसका आकार जो होता है वो इस तरीके से बनता है, क्योंकि हम कुल स्थिर लागत में उत्पादन की बढ़ती हुई इकाइयों का भाग देते हैं, तो इस आकार को क्या कहा जाता है? आयताकार अतिपरवलय, ए एफ सी आपका वक्र होगा। अगला देखिए, जब फर्म सामान्य क्षमता से अधिक उत्पादन करती है तो उसकी जो औसत परिवर्तन, देखिए अगर उसकी जो क्षमता है उससे अगर कोई भी फर्म अधिक उत्पादन करेगी तो जो परिवर्तनशील लागत है वो क्या होगी, तेजी से बढ़ेगी। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला, औसत लागत एसी सदैव एक सी नहीं रहती है, इसमें परिवर्तन होता है उत्पादन के अनुसार। ठीक है, उत्पादन की मात्रा अगर कम ज्यादा होती है तो जो औसत लागत वक्र है या औसत लागत है वो भी क्या होगी, परिवर्तित होगी। अगला है, सीमांत लागत तथा कुल लागत में कोई भी परिवर्तन एक फर्म की, ठीक है, सीमांत लागत में अगर परिवर्तन होगा, कुल लागत में अगर परिवर्तन होगा, तो औसत कुल लागत जो होगी वो क्या होगी, फर्म की बदलेगी, ठीक है, इसमें ये होना चाहिए। फिर अगला है अपूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में क्या होता है, जो ए आर वक्र का ढाल होता है, ठीक है, A R is greater than M R होता है, ये देखिए, ठीक है, ये आपका एम आर वक्र होता है, ये ए आर वक्र है, तो ए आर वक्र ऊपर की तरफ होता है, इसका मतलब हम क्या कह सकते हैं, A R is greater than होना चाहिए, ऑप्शन बी। अगला देखिए, इनमें से कौन औसत आय तथा सीमांत आय का संबंध नहीं दर्शाता है? औसत आय दाएँ से गिरती हुई एक सीधी रेखा हो, ठीक है, ये देखिए सीधी रेखा हमने बना दी है, और उससे लंब अक्ष पर खींचे गए लंब को सीमांत वक्र दो बराबर भागों में बांटेगा, बिल्कुल सही है। जब औसत आय एक क्षैतिज वक्र हो, इस तरीके से हो, तो उस समय औसत आय सीमांत आय के बराबर होगी, ए आर बराबर एम आर, ऐसा पूर्ण प्रतियोगिता में होता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे पूछा हुआ कि संबंध नहीं दर्शाता है, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न देखिए, वस्तु की एक इकाई की कीमत तथा कुल विक्रय की गई इकाइयों के गुणनफल को, वस्तु की इकाई की जो कीमत है प्राइस, या जिसको हम ए आर कह सकते हैं, और कुल विक्रय की मात्रा क्वांटिटी, प्राइस को अगर हम क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करें, कीमत को मात्रा से गुणा करें तो क्या आ जाएगा, फर्म की टोटल रेवेन्यू आ जाएगी, कुल आगम आ जाएगी, ऑप्शन सी। कुल आगम में परिवर्तन की दर को क्या कौन बताता है? ठीक है, माना कि वस्तु की पाँच इकाइयाँ बेचने से किसी फर्म को सौ रुपए की आय प्राप्त होती है, छठी इकाई को बेचने से आय कितनी हो गई है, वन ट्वेंटी। तो ये कुल आगम में जो परिवर्तन होता है, टोटल रेवेन्यू में जो चेंज हुआ है, उसको कौन दर्शाएगा, सीमांत आगम, मार्जिनल रेवेन्यू, ऑप्शन आपका बी। श्रीमती जॉन रॉबिन्सन के अनुसार ए आर और एम आर के बीच में जो संबंध होता है वो क्या होता है, ए आर जो होता है वो M R E upon E minus one के बराबर होता है। और यहीं से आपको एक और ध्यान रखना है, एम आर जो होता है वो किसके बराबर होता है, A R E minus one upon E के बराबर होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, बाजार की सभी स्थितियों में कौन सा वक्र उत्पादक के लिए कीमत रेखा, तो जो ए आर वक्र होता है वो कीमत रेखा दर्शाता है, औसत आगम वक्र होना चाहिए, ऑप्शन आपका बी।
अब देखिए अगले जो प्रश्न आपके हैं उसको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और सही उत्तर का अपन को चयन करना है। ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या करता है उसके लिए आपको ए ऑप्शन देना है। अगर दोनों आपको कथन दे रखे हैं, उसका कारण दे रखा है, दोनों सही हैं लेकिन सही व्याख्या नहीं करता तो उसके लिए आपको बी बताना है। अगर ए सही और बी गलत है तो आपको सी ऑप्शन देना है। ए गलत है और आर सही है तो आपको डी ऑप्शन देना है, ठीक है। उस आधार पर तो हम तो यहाँ पे डायरेक्ट कर लेंगे इनको। सबसे पहले देखिए कि कथन ए आपका दे रखा है, उत्पाद रेखा एक समुत्पाद वक्र से दूसरे समुत्पाद वक्र पर जाने की गति प्रदर्शित करती है। ये बिल्कुल सही लग रहा है, प्रोडक्ट लाइन जो है। फिर दूसरा आपका दे रखा है, उत्पाद रेखा उत्पादन के विस्तार के संभावित प्राविधिक पथ को प्रदर्शित करती है, ठीक है, जो पैमाना रेखा एक तरह से है। तो यहाँ पे दोनों कथन आपके सही होने चाहिए, मतलब कथन और कारण दोनों सही हैं और उसकी जो व्याख्या है वो सही की गई है। समुत्पाद वक्र उद्गम बिंदु की ओर उन्नत दर होता है, इस तरह के आकार होता है, यह उद्गम बिंदु है, यहाँ से अगर हम देखें तो ये उन्नत दर है, कॉन्वेक्स है, बिल्कुल सही है। समुत्पाद वक्र विश्लेषण में जब एक साधन की मात्रा को बढ़ाते हैं तो दूसरे साधन की मात्रा को इस प्रकार घटा देते हैं कि कुल उत्पादन जो है वो स्थिर रहे। तो यहाँ पे देखिए कथन तो दोनों सही लग रहे हैं, लेकिन कारण जो है वो इसका ये नहीं होना चाहिए। आ, दोनों बढ़ाते हैं दूसरे साधन की मात्रा, हाँ ठीक है, कथन दोनों सही है यहाँ पे। अगला देखिए कथन ए हमारा है, समरूप उत्पादन फलन के अनुसार जब उत्पादन के समस्त साधनों को किसी अनुपात में बढ़ाया जाता है तो उत्पादन भी उसी अनुपात में बढ़ता है, बिल्कुल सही है कि साधनों को अगर हम 10 प्रतिशत बढ़ाएँगे तो उत्पादन भी क्या होगा, 10 प्रतिशत ही बढ़ेगा। फिर समरूप उत्पादन फलन में इकाई वार उत्पादन का निर्धारण उसके उत्पादन के साधनों पर निर्भर करता है, ठीक है, ये नहीं, तो आपका पहला कथन ही सही होगा यहाँ पे। फिर है जब कुल उत्पादन घटती हुई दर से बढ़ता है तो सीमांत उत्पादन ऋणात्मक हो जाता है, नहीं, ठीक है, जब कुल उत्पादन घटती हुई दर से बढ़ेगा तो सीमांत उत्पादन घटेगा। सीमांत उत्पादन ऋणात्मक कब होता है, जब कुल उत्पादन घटना प्रारंभ हो जाता है। फिर यहाँ पे आपको दे रखा है उत्पादन की दूसरी अवस्था को स्थिर प्रतिफल कहा जाता है, ठीक है, उत्पादन की जो दूसरी अवस्था उसको क्या कहा जाता है, घटते प्रतिफल की अवस्था कहा जाता है। प्रथम अवस्था को बढ़ते प्रतिफल की अवस्था कहते हैं, दूसरे को कहते हैं घटते प्रतिफल की। तो यहाँ पे दोनों गलत होना चाहिए।
अगला देखिए, अल्पकाल समय में परिवर्ती अनुपात के प्रतिफल का नियम लागू होता है। बिल्कुल सही है। अल्पकाल में क्या होता है, उत्पादन के कुछ साधन स्थिर होते हैं, कुछ साधन परिवर्तनशील होते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, परिवर्तनशील अनुपातों का नियम कहते हैं। अल्पकाल समय में स्थिर साधनों में परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। ठीक है, ये भी हमारा कथन क्या है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे जो आपका आंसर हो जाएगा, तो यहाँ पे कथन भी सही है और इसका जो कारण है वो भी सही व्याख्या की गई है। अगला देखिए, पैमाने के प्रतिफल का नियम दीर्घकालीन समय में लागू होता है, बिल्कुल सही है। दीर्घकाल समय में परिवर्ती साधनों में परिवर्तन नहीं किया जा सकता, ये गलत है। ठीक है, तो यहाँ पे केवल कथन ए सही है। आगे देखिए, राष्ट्रीय आय में श्रम तथा पूंजी साधनों के सापेक्षिक अंश जो होते हैं वो सदैव स्थिर रहते हैं, ये हमारा कथन है। और कारण क्या दे रखा है, कोब डगलस उत्पादन फलन यह दर्शाता है। ठीक है, कोब डगलस उत्पादन फलन में Q is equal to A K की पावर अल्फा एल की पावर बीटा। तो यहाँ पे जो अल्फा और बीटा है, ठीक है, वो एक तरह से श्रम और पूंजी के जो सापेक्षिक उत्पाद लोच होती है उसको दर्शाते हैं, और उनके राष्ट्रीय में जो हिस्सा होता है श्रम और पूंजी का वो बड़ा स्थिर होता है। ठीक है, तो ये दोनों सही है, यहाँ पे कथन भी सही है और इसका जो कारण दे रखा है वो भी सही है। अगला देखिए, कोब डगलस उत्पादन फलन के अनुसार पैमाने के स्थिर प्रतिफल प्राप्त होते हैं, बिल्कुल सही है। श्रम तथा पूंजी को किसी अनुपात में बढ़ाने से वस्तु उत्पादन भी उसी अनुपात में बढ़ेगा क्योंकि स्थिर प्रतिफल होते हैं। तो यहाँ पे कथन भी सही है, उसका कारण भी सही है और व्याख्या जो की गई है वो भी सही है। अगला देखिए, उत्पादन में वृद्धि के साथ साथ कुल लागतों में वृद्धि होती है। उत्पादन अगर बढ़ेगा तो कुल लागत भी क्या होगी, बढ़ेगी। तो पहला कथन जो हमको दे रखा है वो सही दिया हुआ है। फिर इसका जो कारण है, उत्पादन में बढ़ते स्तर के साथ कुल स्थिर लागतों में कोई वृद्धि नहीं होती है, यह समान तथा स्थिर बनी रहती है। ये तो सही बात है, लेकिन जो व्याख्या की गई है वो सही नहीं है। तो यहाँ पे कथन और कारण सही है, लेकिन कारण जो दिया हुआ है वो कथन की व्याख्या नहीं कर रहा है। अगला देखिए, औसत आगम वस्तु की कीमत के बराबर होता है, बिल्कुल सही है। जो एवरेज रेवेन्यू होती है वो प्राइस के इक्वल होगी, बिल्कुल सही है। हमारा पहला कथन जो है वो सही है। और कारण इसका दे रखा है, कुल आगम की गणना वस्तु की कुल बेची गई इकाइयों तथा बिक्री कीमत के द्वारा, टी आर बराबर प्राइस इंटू क्वांटिटी। तो यहाँ पे कथन और कारण सही है, लेकिन यहाँ पर जो कारण दिया हुआ है वो कथन की व्याख्या नहीं करता है।
अगला प्रश्न देखिए, सुमेलित करना है सूची एक को सूची दो के साथ में। तो वास्तविक लागत की जो अवधारणा है वो मार्शल के साथ में संबंधित है। जब औसत लागत स्थिर होती है तो सीमांत लागत एक तरह से क्या होती है, औसत लागत स्थिर है मतलब एक तरह से न्यूनतम बिंदु जब होता है वहां पर आ, होती है औसत लागत न्यूनतम या स्थिर हम कह सकते हैं। उसमें सीमांत लागत क्या होगी, फिर बढ़ती हुई हम कह सकते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा फिर उसके बाद में वन। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, आयताकार अतिपरवलय जो है वो किसको कहा जाता है, औसत स्थिर लागत को कहा जाता है, ए एफ सी को कहा जाता है। तो टू वन फोर थ्री ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। अगला देखिए, जब सीमांत लागत कम होती है तो औसत लागत क्या होगी, उससे अधिक होगी। तो सबसे पहले आपका क्या आना चाहिए, टू। फिर आधुनिक लगान की अवधारणा जो है उसका आधार क्या है, ठीक है, आधुनिक लगान की जो अवधारणा उसमें वर्तमान आय में से हस्तांतरण आय या जिसको हम अवसर लागत कहते हैं उसको माइनस करते हैं, तो टू के बाद में आपका आ जाएगा वन। फिर उत्पादन लागत किसी वस्तु के उत्पादन में किया गया समस्त व्यय है, तीसरा आ जाएगा आपका, ठीक है। तो टू वन थ्री और औसत लागत जो है वो आपकी उत्पादन के नियम के अनुसार क्या होती है, बदलती रहती हैं। तो two one three four, two one four four, two one three four था आपका, ठीक है, टू वन फोर थ्री, तो ऑप्शन आपका ए। अगला देखिए, दीर्घकालीन औसत लागत वक्र, ठीक है, दीर्घकालीन औसत लागत वक्र एक फर्म के नियोजन के साथ में संबंधित है। सबसे पहले आपका आना चाहिए फोर। यू आकृति, यू आकृति कौन सी होती है, औसत परिवर्तनशील लागत वक्र होता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर केवल परिवर्तनशील लागत लिखा हुआ है। प्रमुख लागत भी एक तरह से परिवर्तनशील लागत होती है। वास्तविक लगान की जो अवधारणा है वो डॉक्टर मार्शल की है, ठीक है, प्रोफेसर मार्शल की है। तो इसमें थोड़ा मिस्टेक हो सकती है क्वेश्चन में, इसको आप चेक कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, सुमेलित करना है। अगर हम कुल लागत में उत्पादन की इकाइयों का भाग देंगे, टीसी अपॉन क्यू करेंगे तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, औसत लागत आ जाएगी, एसी आ जाएगा सबसे पहले। तो आपका क्या आना चाहिए, सबसे पहले वन आना चाहिए। फिर औसत लागत को अगर हम क्वांटिटी क्यू से मल्टीप्लाई करें, औसत लागत को मात्रा से गुणा करोगे तो क्या आ जाएगा, हमारी कुल लागत आ जाएगी। तो फिर आपका आना चाहिए four TC. TC N minus TC N minus one अगर करोगे तो क्या आ जाएगा, सीमांत लागत आ जाएगी। तो फिर आ जाएगा आपका टू वन फोर टू और फिर आपका हो जाएगा थ्री, ठीक है। सीमांत लागत जो हम कैसे निकाल सकते हैं ऐसे, तो two one sorry one four two three, one four two three आपका कहाँ पे है, डी ऑप्शन में है।
फिर देखिए Q equal to function of L K, एक उत्पादन फलन दे रखा है, लेकिन इसमें कोई भी साधन देखिए स्थिर नहीं है, तो ये किसके साथ में संबंधित होगा? दीर्घकाल के साथ में संबंधित होगा। फिर Q equal to function of L K, K के ऊपर बार लगा रखा है, इसका मतलब पूंजी क्या है? स्थिर है। तो इसी स्थिर साधन कब होता है? अल्पकाल में। और Q equal to function of A, K की पावर अल्फा, L की पावर बीटा, ये कोब डगलस उत्पादन फलन होता है। तो सही क्रम आपका हो जाएगा टू वन थ्री। सूची एक को सूची दो के साथ में सुमेलित करना है। Q equal to function of C L bar, ठीक है, इसका मतलब श्रम क्या है यहाँ पे? स्थिर है, तो श्रमिक स्थिर है, ये देखिए ये आ जाएगा सबसे पहले आपका। फिर Q equal to function of L C bar, C का मतलब यहाँ पे कैपिटल से पूंजी से है, पूंजी स्थिर है, तो पूंजी स्थिर में यह आ जाएगा आपका। Q बराबर function of L M C, ये बहुत अलग अलग साधन ले रखे हैं, ये आपके पैमाने के प्रतिफल को दर्शाएगा। और K बराबर अगर वन है, ये किसको दर्शाएगा? स्थिर प्रतिफल को। तो इस तरीके से आपको मैच करना है। फिर यहाँ पे भी आपको सुमेलित करना है। स्थिर प्रतिफल के लिए हम क्या लिखेंगे? K इक्वल टू वन, वर्धमान प्रतिफल के लिए K is greater than one और घटते प्रतिफल के लिए K less than one. तो ये जो क्रम है वो आपका यहाँ पे सही है, ठीक है, वन टू थ्री। अगला प्रश्न देखिए, सुमेलित करना है सूची एक को सूची दो के साथ में। उत्पादन में आनुपातिक वृद्धि कम है साधनों में वृद्धि की तुलना में। तो जिस अनुपात में साधन बढ़ाते हैं उत्पादन अगर उससे कम अनुपात में बढ़ता है तो इसको हम क्या कहते हैं? घटते प्रतिफल कहते हैं। सबसे पहले थ्री आ जाएगा। उत्पादन में आनुपातिक वृद्धि ज्यादा है साधनों में वृद्धि। साधनों को अगर हम 10 प्रतिशत बढ़ाते हैं और उत्पादन अगर उससे ज्यादा बढ़ जाए जैसे कि 20 प्रतिशत, तो उसको हम क्या कहते हैं? बढ़ते प्रतिफल। तो फिर आपका आ जाएगा टू। और अगर जिस अनुपात में हम साधन बढ़ाते हैं उत्पादन भी अगर उसी अनुपात में बढ़ता है उसको हम क्या कहते हैं? स्थिर प्रतिफल कहते हैं। तो सही क्रम आपका हो जाएगा थ्री टू वन।